सबसे पहले बॉल में सूजी आड़ करेंगे फिर इसमें सॉल्ट आड़ करेंगे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें वाटर आड़ करके इसका पेस्ट बना लेंगे अब इसमें इनो का पैकेट आड़ कर देंगे इसमें थोड़ा सा वाटर और आड़ करेंगे इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पंदार मिटले रेस्ट करने रख देंगे सामड बनाने के लिए मैंने एक बॉल में दो कप डाल आड़ की है मैंने यहां दाल को अच्छे से वास कर लिया है और मैंने यहां पर बैगन, लौकी और कद्दू लिया है आप अपनी पसंद की वेजेटेबल इसमें एड़ कर सकते हैं अब मैं इसमें वाटर एड़ करूंगी और सॉल्ट और टर्मिरिक पॉडर मैंने गैस में कोकर को रख दिया है तीन सीटी आने गवाद मैंने गैसी फिलिन को आफ कर दिया है मेरी दाल और बैजेटेबल अच्छे से पक गई हैं अब इन सबको मैं अच्छे से मैस कर लूँगी एक पैन में ऑईल आड़ करेंगे अब मैं इसमें राई आड़ करूंगी जीरा, करी पत्ता और चिली इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप इसमें प्याज और जिंजर भी आड़ कर सकते हैं फिर मैंने इसमें मसाले एड़ करें हैं गरम मसाला, हल्री, धनिया और सांबर मसाला इन सब को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी फिर मैंने इसमें चौफ टमाटर एड़ किये हैं इसको भी मैंने पहले से ही कट कर लिया था फिर मैं इसमें salt एड़ करूंगे अपने taste के according और मेरे टमाटर अच्छे से पग गए हैं अब मैंने जो इसमें दाल और vegetables को cook किया तो वो इसमें add कर देंगे फिर मैंने टू टेबल स्पून नीबू एड़ किया है मेरा सामबर अच्छे बनके रेडी हो गया है इटली स्टैंड को आउयल से अच्छे जे ग्रीज कर लेंगे फिर मैंने इसमें इटली बैटर अच्छे करेंगे मैंने वाटर को पहले से हीट करने रख दिया था अब मैं इसमें इटली स्टैंड रख करके इसको 10-15 मिनिटर ऐसे ही पकने दूंगी 10-15 मिनिटर इटली को हम लोग चेक करेंगे हमारी इटली बनके रेडी हो गई है अब मैं इसको निकाल लूँगी ऐसे ही सारी इटली को हम लोग निकाल लेंगे मेरे इटली और सामबर बनके रेडी हो गया है किस किस को ची सामबर पसंदे कमेंट में जरूर बताईएगा अगर आपको मेरे यूटूब वीडियो पसंद आयो तो लाइक कमेंट सेयर करना मत भूलिएगा आप लोग को जिस आइसपिक वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बताईए का बाई बाई